Quebec हर साल ऐसे बम फोड़ देती है कि यहाँ से स्टूडेंट और वर्कर जाने की सोच लेते हैं बस। राम राम, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ Paras Kataria and you watching Kataria TV. What's up guys, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग बढ़िया होंगे। आज मैं बात करूँगा कुछ Quebec के इमिग्रेशन रूल्स के बारे में और कुछ Quebec के कॉलेजेस के बारे में। चैनल पे नहीं हो, Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लो, नीचे दिया हुआ बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लेना, सबसे पहली नोटिफिकेशन आप ही को मिलेगी। आइए शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो के स्टार्टिंग से मैं बता देता हूं आपको कि Quebec एक ऐसी जगह है जो हर साल ऐसे ऐसे बम फोड़ती है कि यहाँ से स्टूडेंट्स और वर्कर जाने की सोच लेते हैं बस। शुरू से बात करता हूँ, Quebec की हिस्ट्री थोड़ी सी ऐसी रही है, कुछ काम ऐसे कर देती है कि डाउनफॉल ही स्टार्ट हो जाता है Quebec का। 2020 में यहाँ पे कॉलेजेस सस्पेंड हो गए, उसके बाद कुछ कॉलेजेस प्राइवेट हो गए, कुछ कॉलेजेस सब्सिडाइज्ड हो गए, कुछ कॉलेजेस पब्लिक रह गए। पब्लिक को वर्क परमिट था, सब्सिडाइज के कुछ कोर्सेज को वर्क परमिट था, प्राइवेट को वर्क परमिट नहीं था। उसके बाद असली बम फूटा जब बिल 96 पास हुआ। जब बिल 96 पास हो गया, उसके अंदर तो अगर आप Quebec Immigration को फ़ोन करते हो, वो आपसे फ्रेंच में ही बात करेंगे, इंग्लिश वाले के लिए इतनी वेटिंग है। और इंग्लिश के लिए सिर्फ ये बोला गया कि अगर आप न्यू इमिग्रेंट और छः महीने या छः महीने से कम हुए हैं आपको यहाँ आए हुए, तभी आप हमारे साथ इंग्लिश में बात करें, अदरवाइज आप फ्रेंच में बात करें। उसके बाद एक और नया रूल आया जिसके अंदर कॉलेजेस के अंदर इन्होंने फ्रेंच कर दी। स्टडी आपकी इंग्लिश में होगी, जब आप कंप्लीशन लेटर लेने जाएंगे तब आपको वहां पे फ्रेंच का अपना सर्टिफिकेट दिखाना होगा, जैसे आईएल्ट्स का सर्टिफिकेट होता है। अब उसके अंदर भी कैटेगराइज्ड वाइज कर दिया इन्होंने, कुछ कॉलेजेस के अंदर फ्रेंच चाहिए, कुछ कॉलेजेस के अंदर फ्रेंच नहीं चाहिए, उसमें भी बड़ी कंफ्यूजन आ गई। और उसके बाद अगर मैं पीआर की बात करूं, जब ये बिल 96 पास नहीं हुआ था उससे पहले यहाँ पे बिना फ्रेंच के भी लोगों को पीआर मिल रही थी, जिसे कहते हैं CSQ, PNP kind of Quebec में, जो लोग जॉब वैलिडेशन करवाते थे। जॉब वैलिडेशन क्या होती है कि यहाँ पे आपकी कंपनी सपोर्ट करती है भी हमने इनको परमानेंट जॉब ऑफर दी है और हमारे पास इतने फाइनेंशियल अच्छे हैं कि हम इनको परमानेंट जॉब ऑफर देके रख सकते हैं काम पे। तो जॉब वैलिडेशन होने के बाद CSQ का इनविटेशन आ जाता था और CSQ आ जाता था। फिर एक रूल आया कि मेट्रोपॉलिटन एरिया एरिया के अंदर, मतलब कि जो सिटीज़ यहाँ पे थोड़ी डेवलप्ड हैं और उसके अंदर पॉपुलेशन जो है ज़्यादा है, उस एरिया के अंदर अगर आप रह के जॉब करते हो तो आपको फ्रेंच करनी पड़ेगी, चाहे आपके पास जॉब वैलिडेशन भी हो। जॉब वैलिडेशन के यहाँ पे पॉइंट सिस्टम भी होते थे। जॉब वैलिडेशन इनसाइड से करोगे तो आठ पॉइंट और बाहर से करोगे मैक्सिमम चौदह पॉइंट। तो फिर बच्चों ने क्या करना शुरू कर दिया, जब वर्क परमिट आया बाहर वाली कंपनीज ढूंढ के बाहर वाली कंपनियों में अपना काम स्टार्ट कर दिया और उसके बाद जॉब वैलिडेशन लेके CSQ लेना स्टार्ट कर दिया।
अब इमिग्रेशन को ये चीज़ पता चल गई कि यहाँ से हमें जॉब वैलिडेशन बहुत सारी आ रही है और बच्चे बाहर मूव होके बिना फ्रेंच के पीआर ले रहे हैं। बस इनको था कि बम तो फोड़ना ही है हमने, नया साल चढ़ा है, बम फोड़ेंगे। तो इन्होंने बम फोड़ दिया और बम क्या फोड़ा कि पूरे Quebec में कह दिया कि हाँ जी आपको फ्रेंच करनी पड़ेगी। B two level, level seven, A one, A two, B one, B two, oral के अंदर सिर्फ स्पीकिंग और लिसनिंग, रीडिंग राइटिंग नहीं करनी। अब अगर तो आपका इंटरेस्ट है फ्रेंच के अंदर फिर तो आपको कोई इशू नहीं है, फिर तो इस चीज़ के लिए बढ़िया है, आप you know आप कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप फ्रेंच नहीं कर रहे तो यहाँ पे रियल प्रॉब्लम खड़ी होती है अब, because Quebec को छोड़ के जाना 90% मैंने देखा कि लोग नहीं चाहते, बट 10% तो श्योर, फॉर श्योर है ही है, एक्सेप्शंस आर ऑलवेज there. और Quebec को अगर छोड़ के जाएं तो कहाँ जाएं, it's a big question, because इस टाइम पे रिसेशन इन्फ्लेशन दोनों चल रही हैं और जॉब्स बहुत कम है canada के अंदर। लोग बाहर गए थे वो इनसाइड Quebec के अंदर दोबारा आके फ्रेंच सीख रहे हैं। सो मेरी सजेशन तो यही है कि अगर आप यहाँ रह के फ्रेंच कर लो और फ्रेंच के साथ साथ अपनी कंपनी से एक जॉब वैलिडेशन ले लो, because validation कोई बड़ी चीज़ नहीं है कंपनी के लिए। कंपनी के सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स लगते हैं और एक फॉर्म लगता है। तो अगर आप ये सब कुछ करके फ्रेंच सीख के अपनी पीआर ले सकते हो तो वो बहुत अच्छा चांस है आपके पास। कुछ नहीं चाहिए, अगर आपने प्लस टू भी कर रखी है, जॉब वैलिडेशन है आपके पास, फ्रेंच है आपके पास, you can apply for CSQ, PNP। और एक बार पीएनपी आ गई, you're on the safer side, work permit खत्म होता है तो दो साल के लिए एक्सटेंशन भी मिलती है उससे। तो अगर मूव होना है तो बहुत इस टाइम सोच समझ के होना, मैं यही कहना चाहता हूँ सबको जो लोग इस टाइम Quebec में हैं और जो लोग Quebec में आना चाहते हैं, because Quebec very less expensive province है, सबसे अच्छा प्रोविंस लगता है मुझे। अगर आप लोग Quebec में आना चाहते हैं या आने वाले हैं तो मैं आप सब लोगों को यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि फ्रेंच की क्लासेस स्टार्ट कर दो, उससे आपको बहुत बेनिफिट होगा। हालांकि यहाँ पे जो कॉलेजेस के अंदर अब फ्रेंच का रूल डाला गया उसमें जो बच्चे पढ़ रहे हैं फॉर श्योर उन्होंने तो डे वन से स्टार्ट कर दिया है। दो साल के अगर आपके पास यहाँ पे स्टडी है, दो साल के अंदर अंदर आप एक घंटा भी रोज फ्रेंच को दे देते हो तो आपकी फ्रेंच दो साल में ओरल स्पीकिंग और लिसनिंग पूरी हो जाएगी। और यही रिक्वायरमेंट है आपके CSQ की, पीएनपी की यहाँ पे। तो अगर आप ये कर सकते हो तो बहुत अच्छा है। बाकी Quebec Immigration ऐसी है जो हम सोचते भी नहीं है वो बम फोड़ देती है। छः महीने भी नहीं चलने दिया मेट्रोपॉलिटन बार वाला रूल, और इनको पता चल गया कि हम बच्चे वहाँ जा रहे हैं और काम इनसाइड कर रहे हैं, I don't know क्या, बट ऑफ कोर्स जब ज़्यादा फाइल्स किसी चीज़ की आती हैं they have to take action, और फिर इन्होंने अपना बम फोड़ के बाहर वाले भी बंद कर दी। और आम, कुछ कॉलेजेस जो बचे हुए हैं जिसमें फ्रेंच की ज़रूरत नहीं है, सॉरी टू से बट आने वाले टाइम में हो सकता है उसमें भी फ्रेंच की ज़रूरत हो जाए। Not for the students who are already enrolled, जो ऑलरेडी पढ़ रहे हैं उनके लिए नहीं, जो नए स्टूडेंट्स आएंगे फॉर श्योर उनके लिए ही होगा। बट मैं तभी हर एक को कह रहा हूँ कि अगर आप फ्रेंच सीख सकते हो, अगर आप Quebec आना चाहते हो तो फ्रेंच स्टार्ट कर दो, बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा और कल को पीआर भी ईजी हो जाएगी। तो यही थे कुछ नए रूल्स जो मैं आप सब लोगों के साथ शेयर करना चाहता था। अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है, नीचे आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो और आप ये भी कमेंट कर सकते हो कि आपको अगली वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए और मैं कोशिश करूंगा उसके ऊपर वो वीडियो बना दूं। ऐसी इंफॉर्मेशनल वीडियो देखने के लिए चैनल को Subscribe कर लें। Keep watching, keep supporting Kataria TV. Stay healthy, stay fit, peace.